ओम शांति।
अब मैं तुमको ऐसे कर्म सिखलाता हूं जो विकर्म ना बने। हमें कर्म कैसे करने चाहिए, क्या हमें करना चाहिए, क्या हमें नहीं करना चाहिए, पूरी डिटेल में Baba ने समझानी दी हुई है। और अगर फिर भी वो करते हैं जो हमें नहीं करना चाहिए तो विकर्मों का बोझा तो सिर पर आएगा। फिर उसको स्वीकार करने के बजाय कह देते हैं कि Baba इसको हर लो। जब गलती खुद की है और विकर्म भी बनाया है, समझ मिलने के बाद अगर कोई भूल की, सजा तो मिलती है ना। फिर एक समझ नहीं थी, जाने अनजाने हो गई, उसको हर कोई दुनिया में भी उसे लाइटली लिया जाता है कि इसको समझ नहीं थी, उसे पता नहीं था, चलो कोई बात नहीं। लेकिन समझ मिलने के बाद अगर कोई कुछ करता है तो उसका बोझा तो चढ़ता है ना। तो इसी तरह से अगर आप ये उम्मीद रखते हैं कि कोई बीमार है उस पर आशीर्वाद करे Baba, या कृपा या आशीर्वाद करे, तो ऐसा Baba नहीं करते हैं। Baba आए हैं पतित से पावन बनाने, आपको अच्छे कर्म सिखलाने। आप अच्छे कर्म करो, आपसे विकर्म नहीं होंगे और विकर्मों का खाता नहीं बनेगा, तो सजा से भी बच जाएंगे। बहुत सहज सी युक्ति बताई है, मेरी याद में रहना, मेरी याद तुम्हें शक्ति देगी, ताकत देगी और उससे विकर्म विनाश होंगे। लेकिन ये भी बताया है कि याद में कर्म करना, जिससे आज कोई भी कर्म नहीं होना चाहिए, इसलिए कर्म भी सिखलाए हैं। ये भी बताया है लड़ाई झगड़ा नहीं करना, किसी के साथ व्यवहार में ऊपर नीचे नहीं करना, कटुवचन नहीं बोलना, ये भी सिखलाया है। और अगर इसके विपरीत चलते हैं तो विक्रम बनते हैं। तो Baba कर्म सिखलाते हैं कि श्रेष्ठ कर्म क्या है, उसकी नॉलेज पूरी देते हैं। करना ना करना, चलना ना चलना, ये सब हर एक मनुष्य आत्मा के अपने हाथ में है। समझानी तो हर एक को मिलती है, मिल चुकी है। तो Baba ऐसे कर्म तुम्हें सिखलाते हैं जो विकर्म ना बने। ओके।
ओम शांति।